तो लगातार बाजार में दूसरे दिन बिकवाली है और बाजार में अगर हम मार्केट कैप की बात करें तो निवेशकों की तीन लाख करोड़ रुपए स्वाहा हो गए हैं और उसकी वजह यह है कि भारतीय बाजार लगातार रिकॉर्ड पर रिकॉर्ड बना रहे थे, लेकिन चीन की इकोनॉमी में स्टिमुलस और कुछ कुछ ग्लोबल टेंशन मिडिल ईस्ट में, ये सारी चीजें बाजार का मूड खराब कर रही हैं। लेकिन सवाल यह है कि क्या बाजार की गिरावट अभी और बढ़ेगी? क्या आपको अब बाजार से थोड़े थोड़े एग्जिट ले लेना चाहिए अगर आप प्रॉफिट में हैं तो? इस सवाल का जवाब जानेंगे और आखिरी के एक घंटे में आपकी रणनीति क्या है इस पर भी कर, चर्चा करेंगे। नमस्कार, आपके साथ मैं हूं अभिषेक और मेरे साथ हैं मेरे सहयोगी डिम्पी कालरा। तो बाजार में आज हम देख रहे हैं कि साढ़े तीन सौ अंकों की भारी भरकम बिकवाली हम देख रहे हैं कि Nifty में है और Nifty बैंक की बात करें तो उससे डबल से भी ज्यादा आठ सौ अंक नीचे है Nifty बैंक. और आज तमाम जो बड़े बैंकिंग प्लेयर हैं वहां पर कमजोरी है। आईसीआईसीआई बैंक गिरा हुआ है, एक्सिस बैंक में गिरावट है, एचडीएफसी बैंक में कमजोरी है और बाजार का दिग्गज रिलायंस तीन परसेंट टूटकर दिन के निचले स्तर पर कारोबार कर रहा है। रिकॉर्ड ऊंचाई से अगर हम देखेंगे तो करीब साढ़े चार सौ अंक Nifty है। अगर आप Nifty बैंक को देखेंगे तो करीब चौदह सौ अंक नीचे Nifty Nifty बैंक आ गया है। तो गिरावट का माहौल है और मेटल को छोड़ दें तो लगभग सभी सेक्टर आज कमजोरी के साथ कारोबार कर रहे हैं। थोड़ी बहुत बाइंग हम देख रहे हैं कि मिड कैप जो कंजम्पशन वाले शेयर हैं, asian paints हो गया, इसमें खरीदारी है, ब्रिटानिया के शेयर में खरीदारी है और एनर्जी में कुछ मिले जुले रुझान आज के सत्र में हम देख रहे हैं। तो बाजार का मूड जरा समझते हैं, क्योंकि सुबह के सत्र में हम चर्चा जब कर रहे थे तो कहीं ना कहीं चाइनी चाइनीज मार्केट में जो स्टिमुलस दिया गया है उसके चलते एफआईएस के आउटफ्लो की भी हम आशंका जता रहे थे। हालांकि एफआईएस की जो लॉन्ग होल्डिंग जो डिम्पी हाईलाइट कर रही थी कि इक्यासी परसेंट पर है, वो भी एक ट्रिगर बन सकता है। और इस वक्त अगर आप देखेंगे तो इंडिया विक्स में साढ़े आठ परसेंट का उछाल है, तेरह का है इंडिया विक्स। समग्रता से समझते हैं डिम्पी, एक घंटे का सत्र बचा है और दिन के निचले स्तर पर बाजार है। क्या यहां से आप और गिरावट देख रहे हैं या फिर पच्चीस हजार आठ सौ जिसको कहा जा रहा था कि एक क्रूशियल सपोर्ट हो सकता है नियर टर्म में, उसको बाजार रिस्पेक्ट करेगा?
देखिए पच्चीस गए हैं, छब्बीस हज़ार दो सौ से हमारी कहानी शुरू हुई थी। हमने आपको तीन चीज़ें नोटिस करवाई थी। पहला, high roll over and high O I, साढ़े छः लाख शेयर्स का ओपन इंटरेस्ट के साथ Nifty ने जब एंटर किया तभी से समझ में आ रहा था कि Nifty इतनी भारी भरकम तरीके से नहीं चल पाएगा, या तो साइडवेज होगा या तो नीचे आएगा। इक्यासी परसेंट एफ I की लॉन्ग पोजीशंस थी। ये भी अपने आप में बताने के लिए बहुत सफिशिएंट था कि बाज़ार में अब एफ I की खरीदारी तो होगी नहीं, या तो ये साइडवेज करेगा या तो थोड़ी बहुत सेलिंग करके प्रॉफिट बुकिंग कराएगा। तो आप मार्केट में पिछले दो दिनों से यही देख पा रहे हैं और आज ऐसा नहीं कि बहुत बड़े गैप के साथ आज खुले हैं। आज जो आपको अभी इस समय की गिरावट दिख रही है तीन गुना हुई है। आज आप सिर्फ साठ सत्तर पॉइंट गैप के साथ खुले थे, सात या इक्कीस, सात चौक अट्ठाईस, तो दो सौ अस्सी पॉइंट तो चार गुना होता है।
ठीक है, तो आप उससे भी ज़्यादा हैं आप, इनफैक्ट मैं बोलूँगा पाँच गुना है आप गिरे हुए हैं मार्केट के अंदर आज गैप के बाद। तो बाजार ने खुलने के बाद टिपिकली शॉर्ट किया, अनवाइंडिंग का प्रेशर Nifty और बैंक Nifty दोनों पे हावी हुआ। लेकिन जैसे मैंने आपको एक पॉइंट सुबह भी नोटिस करवाया था कि बाजार की खूबसूरती ये है कि सिर्फ वो 500 पॉइंट टूटने पर ही उसके इंडिकेटर्स ठीक हो जा रहे हैं। अभी मैं आपको एक और इंडिकेटर बताता हूं जो मेरे को लग रहा है कि थोड़ा-थोड़ा ठीक हो गया, तो इसलिए गिरावट रुक सकती है। वो कौन सा इंडिकेटर है? वो सिर्फ पुट कॉल रेशियो है। कहने को क्या है जी, हम तो रोज़ देखते हैं, हम तो एक घंटे में देखते हैं, लेकिन अगर आप कल और आज में ही चेक कर लेंगे तो 1.3 का पुट कॉल रेशियो अब 0.86 पे आ चुका है Nifty Nifty का, और जबकि अभी तो गिरावट कुछ हुई ही नहीं है। मैंने कई बार आपके सामने पॉइंट बताया कि अगर फ्यूरियस बुल रन भी चल रहा है ना, उसमें सिर्फ 10% का तो अधिकार वैसे ही है किसी भी चीज़ को ठीक करने का या किसी भी चीज़ का। 5% भी अगर Nifty टूटेगा, 26,000 का इंडेक्स है, 2600 पॉइंट 10% में बनते हैं, 1300 पॉइंट सिर्फ 5% पे बनते हैं, सिर्फ 5% पे। वो 1300 पॉइंट का भी फॉल मार्केट के अंदर नहीं आता। मार्केट के अंदर जैसे 400 पॉइंट का फॉल आ रहा है, मार्केट के अंदर वैल्यूएशन कई मायनों में ठीक होने लग जाती है। ये पहली पहचान है, आप फ्यूरियस बुल रन का एक पार्ट हो, क्योंकि जैसे ही, और मैंने सुबह भी आपको सामने एक लैंग्वेज, एक नारा दिया था कि आप buying on dips sell on rise करते जाना। डिप की वेट करो, बोले नहीं आ रहा मत लो, डिप की वेट करो, नहीं आ रहा मत लो, अगर डिप आ रहा है तो उसका भरपूर फायदा उठाओ। ये डिप मैं, अच्छा एक और मन में क्वेश्चन आपके चल रहा होगा, क्या ये डिप और एक्सटेंड हो सकता है क्या? देखिए एवरेजेस के हिसाब से हो सकता है, इसमें एक्सटेंशन हो सकती है और भी, ठीक। लेकिन जिस तरह का करेक्शन मार्केट में दो दिन में हुआ है, बहुत सारी चीज़ें अपने आप में चेक एंड बैलेंस हो गई हैं। आप ये देखो, आज के 800 पॉइंट बैंक Nifty के, 500 पॉइंट प्रीवियस डे के बैंक Nifty के, तो दो दिन में करीब 1300 पॉइंट बैंक Nifty ने खो दिए हैं। इससे हुआ क्या कि बैंक Nifty ओवरसोल्ड कैटेगरी में आके रुक गई है। अब कोई नेगेटिव खबर अगर और आ जाए तो ये ओवरसोल्ड कंटिन्यू होगा, नहीं तो ये ओवरसोल्ड कैटेगरी में गिरते ही एक छोटा पुल बैक देगा। ये पुल बैक कितना हो सकता है? ये पुल बैक 400-500 पॉइंट का भी हो सकता है, ठीक। तो आप अभी थोड़ा शॉर्ट करना, थोड़ा अब रुकना। मैं ये नहीं कह रहा कि एफ I के नंबर तो शाम को ही पता लगेंगे आपको कितने आए हैं, लेकिन अगर रिटेल की पोजीशंस मार्केट में बहुत ज़्यादा अच्छी तादाद में बढ़ी और एफ I ने थोड़ा कम माल छोड़ा, तो फिर मैं मानूंगा कि अभी गिरावट और आएगी। I repeat my self, retail का प्रपोर्शन जो अभी 34% है, अगर वो बढ़ता है और एफ की पोजीशंस कम होती हैं बट उतनी ज़्यादा कम नहीं होती हैं, तो बाज़ार अभी थोड़ा और जाएगा नीचे। लेकिन अगर रिटेल की पोजीशंस बढ़ती हैं और एफ ने माल ज़्यादा छोड़ दिया ऊपर से, यानी कि 81 से सीधा 75 74% आ गया, तो फिर बाजार नियर बाय अपना बॉटम यहीं कहीं ढूंढ लेगा और वापस एक छोटा मोटा पुल बैक आपको दिखा सकता है। क्योंकि सीरीज के शुरुआत में ही ये सारा कुछ हो रहा है, इसलिए अभी लंबा समय बाकी है और ये सीरीज 31 अक्टूबर तक जाएगी। अभी तो अक्टूबर शुरू ही नहीं हुआ, अभी तो डेट्स के हिसाब से September चल रहा है, सीरीज के हिसाब से अक्टूबर हो गया, तो ये लंबी सीरीज है। स्टार्टिंग में इस तरह का करेक्शन बहुत आसान सी बात है। और एक और बात, आज सुबह सुबह हमने आपको इंडिया विक्स भी बताया था और ये भी बताई थी कि इंडिया विक्स 10% तक भी जा सकता है। आप अपनी स्क्रीन पे चेक कर लो, 9% इंडिया विक्स ऊपर हो गया। ये डरा नहीं रहा, ये सिर्फ उस चेक एंड बैलेंस को जस्टिफाई करवा रहा है कि देखिए मैंने आज जो 9% इंडिया विक्स बढ़ाया है, मैं आपको डरा नहीं रहा, बट हाँ मैं थोड़ी तेज़ी को रोक रहा हूँ और सारी चीज़ों को ठीक कर रहा हूँ। अगर आप साढ़े ग्यारह के विक्स पे खड़े रहोगे ना तो आपका बाज़ार चलेगा ही नहीं। कैसे चलेगा बाज़ार, आप खुद सोच के बताइए ना। अब मैं आपको सुबह से शाम तक मीठा ही खिलाता रहूँ, चार दिन से मीठा ही खिला रहा हूँ, पाँचवें दिन बोलेंगे भाई साहब नमकीन है घर पे, थोड़ा वो तो खिला दो, मीठा खा खा के हम थक गए। ऐसी कुछ कुछ विक्स है, विक्स तोड़ते जाओगे तोड़ते जाओगे, एक लेवल तक ही तोड़ सकते हो, उसके बाद फिर आपको थोड़ा ऊपर नीचे करके मार्केट की वॉलिटिलिटी को रखना पड़ता है, नहीं तो फ्रीज हो जा रहा है मैटर्स में, आप, आप, आप पार्टिसिपेट ही नहीं कर पाओगे, आ ही नहीं पाएगा, मनी फ्लोट ही नहीं होगी मार्केट के अंदर। तो ये चीज़ इंडिया विक्स आज डोनेट कर रहा है। इंडिया विक्स खतरनाक सिचुएशन में तब पहुंचेगा जब ये 14 15 अराउंड आएगा, अभी तो सिर्फ 13 के आसपास है, तो डेढ़ परसेंट मतलब डेढ़ पॉइंट और अभी इंडिया विक्स को बढ़ने की अनुमति और है, तब तक ये किसी तरह का कोई डैमेज नहीं करेगा। बहुत सारे पॉइंट्स हैं, मेहमान वेट कर रहे हैं, इसलिए मैं ज़्यादा समय लूँगा नहीं, उन मेहमानों के पास जाऊँगा। लेकिन हाँ, मैं फिर से बोलता हूँ, अगर आप भाव और भावनाओं के खेल में जब भी मार्केट ऑल टाइम हाई बने ना, तो कई बार फोमो फैक्टर और भावनाओं का खेल हावी हो जाता है। उस समय ना आप ET Now Swadesh को ज़रूर सुना करो, वहाँ पे ना हम थोड़ा भावनाओं से हट के सिर्फ भाव और डाटा पे ही बात करते हैं, और हमारे मेहमानों ने भी ये बात सीखी हुई है, आपको कई बार वो गाइड भी कर चुके हैं। राजेश अग्रवाल जी ने ऐसा काम कई बार आपके सामने किया, आज भी मेरे को दिख रहे हैं। आदित्य अरोड़ा ने भी आज काम किया, सुबह हमारे साथ कार्यक्रम में भी थे। श्रीकांत चौहान काफ़ी दिनों बाद आज मेरे को दिखे वापस। श्रीकांत बहुत शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच समय देने के लिए। आदित्य आपका भी शुक्रिया। Rajesh sir thank you, thank you very much, आपने आज टाइम निकाला फिर से हमारे लिए। पहले क्योंकि टेक्निकल टेक लेना जरूरी है इसलिए समझते हैं। 25,800 और 53,000, मैं 25,800 में थोड़ा पक्ष में ज़्यादा हूँ, 53,000 बैंक Nifty के पक्ष में थोड़ा कम हूँ। श्रीकांत सर जरा देख के बताइए, ये 25,800 की जो इंपॉर्टेंस है ये और ज़रा नीचे जा सकता है बाजार, या फिर ये बस हो गया, छोटा मोटा जो करेक्शन चाहिए था वो यहीं कंप्लीट हो रहा है अब?
Good afternoon Dimpy, good afternoon everyone. तो देखिए, बिल्कुल मुझे लगता है कि मार्केट एक करेक्टिव फेज में है और जैसे आपने कहा वैसे हम वही एक्चुअली स्ट्रेटेजी फॉलो कर रहे हैं और हमारे जितने भी क्लाइंट्स हैं हम उनके साथ वही डिस्कस करते आ रहे हैं कि जितना भी करेक्शन मार्केट में आता है उस करेक्शन का आप इंतजार कीजिए।
Good afternoon sir.
जब तक करेक्शन नहीं आता है तब तक आप इंतजार कीजिए। हायर लेवल्स पे काफी एग्रेसिवली इन्वेस्ट करना या ट्रेड करना एडवाइजेबल बिल्कुल भी नहीं है। बट यस, अगर करेक्शन आता है, जैसे अभी 400 पॉइंट का ऑलमोस्ट करेक्शन आ चुका है, मुझे लगता है यहाँ से शायद Nifty एक बार 25,700 तक आ सकता है। और वर्स्ट केस पकड़ लेते हैं कि अगर कुछ और गड़बड़ी होती है तो 25,500 तक आएगा Nifty, लेकिन हमें लगता है कि इन लेवल्स के करीब मार्केट में कहीं भी सपोर्ट मिल सकता है। तो पॉसिबिलिटी है कि हम यहाँ से कुछ और एक सौ पॉइंट का करेक्शन देख सकते हैं शायद ओपनिंग में, कल के ओपनिंग में, लेकिन उसके बाद मुझे लगता है कि एक अच्छा रिबाउंड भी मार्केट में मिलेगा, क्योंकि 400 पॉइंट या 500 पॉइंट का करेक्शन मार्केट के लिए काफी हो जाता है इस पर्टिकुलर बुल फेज में मैंने देखा है। और बैंक Nifty में भी पॉसिबिलिटी है कि शायद बैंक Nifty भी तिरपन हजार के लेवल्स, समझ लो कि मीन्स तिरपन हजार के लेवल से उसने छू ली है, लेकिन करंट लेवल्स पे ही बैंक Nifty के लिए काफी बढ़िया सपोर्ट है। तो बैंक Nifty में कुछ सिलेक्टिव खरीदारी अभी से करनी चाहिए। Nifty के लिए मुझे लगता है कि सौ सवा सौ पॉइंट का और इंतजार करना चाहिए।
ठीक है, तो ये इंडेक्स पर टेक्निकल व्यू हो गया और Nifty Bank को तिरपन हज़ार पर सपोर्ट है, जैसा कि डिम्पी भी कह रहे थे, लेकिन Nifty में गुंजाइश अभी है सौ अंकों की गिरावट की, पच्चीस हज़ार सात सौ तक ये इंडेक्स गिर सकता है। एक काम करते हैं, ट्रेड्स भी लेंगे थोड़ी देर में हम आदित्य से और श्रीकांत जी से, लेकिन राजेश जी बहुत शुक्रिया आपका समय देने के लिए। आपसे एक जरा फंडामेंटल व्यू चाहिए, आप बाजार को क्या, किस तरह से देख रहे हैं? क्या ये जो ग्लोबल अनसर्टेनिटीज हैं, मिडिल ईस्ट में जो तनाव चल रही है, क्या ये और परेशान करेगी? क्या चाइना को लेकर जो संभावित जो आउटफ्लो की बातचीत हो रही है, क्या उससे डरना चाहिए, या फिर अपने बाजार के फंडामेंटल्स मजबूत हैं, यह गिरावट खरीदारी का मौका है? आप किस तरह से देख रहे हैं सर?
गुड आफ्टरनून अभिषेक जी, दिव्य जी, बाकी भी जो पैनल में मित्रगण हैं, सबको नमस्कार। देखिए, अभी डिम्पी जी ने एक बात कही थी कि लगातार कई दिनों तक आप मीठा खाते खाते भी परेशान हो जाते, तो वही हुआ है। लगातार तीन हफ्ते से हम लोग ने मार्केट अगर वीकली देखेंगे तो तीन हफ्ते से मार्केट गेन के साथ बंद कर रहा है और ये हफ्ता छोटा हफ्ता है। कुछ खबरें वीकेंड पे निकल कर आई मिडिल ईस्ट से, वहाँ के एक लोग को मार दिया गया इजरायली तरफ से, तो वो टेररिस्ट था और ऐसे कुछ खबरें थी जिसके कारण से थोड़ा सा मिडिल ईस्ट की तरफ से चिंता हुई। लेकिन जहां तक भारतीय बाजारों की बात है, मैं समझता हूं कि बहुत सॉलिड ग्राउंड पे है, कई चीजें अच्छी है, जीएसटी के नंबर अच्छे आ रहे हैं, डायरेक्ट टैक्सेस के नंबर अच्छे आ रहे हैं, सात से आठ परसेंट की ग्रोथ दिख रही है, कॉर्पोरेट के नंबर्स ठीक ठाक आए थे फर्स्ट क्वार्टर में, पाँच सात दिन में हमारे सेकंड क्वार्टर के नंबर आने चालू हो जाएंगे, फिर मार्केट को एक दिशा मिल जाएगी। आज की डेट में हमारे पास कोई ट्रिगर नहीं है, इस वजह से विदेशी बाजारों की तरफ आ, देखते हैं, वहां से जैसे क्यूज निकल कर आते हैं और उसका खमियाजा हम भुगतते हैं। आज भी हमने देखा कि ग्लोबल क्यूज ठीक नहीं थे, आ, कुछ मिडिल ईस्ट की खबरें थी, ये सब कारणों से बाजार में गिरावट देखी गई। लेकिन जिस तरीका से चाइना ने 50 आरआर का कट किया है, उसके बाद हमें लगता है मेटल्स में तेजी हो सकती है। दूसरे कुछ दिनों में बैंकिंग में अगर आप देखो तो क्वार्टरली अपडेट्स आने चालू हो जाएंगे, वहां से बढ़त दिख सकती है क्योंकि नंबर्स अच्छे हैं। और अभी श्रीकांत जी भी जैसे बता रहे थे कि बैंक Nifty में थोड़ा सा उनको चाल दिख रही है, तो इन सब चीजों के नजर मद्देनजर हमें लगता है कि बैंकिंग स्टॉक्स में ध्यान देना चाहिए, जहां न केवल large cap HDFC bank, Axis या उस तरीके के बैंकों पे ध्यान हो, बल्कि मिड कैप बैंकिंग साइड में जहां बहुत अच्छी आपको परफॉर्मेंस दिखी है पिछले कई क्वार्टर्स से, वहां ध्यान देना चाहिए। एग्जाम्पल के तौर पर अगर कहना चाहे तो मुझे लगता है बैंक ऑफ महाराष्ट्र एक बहुत अच्छा आपको रिटर्न दे सकता है मध्यम अवधि में अगर आप देखो तो। टॉप परफॉर्मिंग है पब्लिक सेक्टर बैंकों के लिए अगर आप देखो, लोन डिपॉजिट ग्रोथ अच्छी आई है, कॉन्स्टेंटली अपनी एसेट क्वालिटी उन्होंने सुधारा है, नेट एनपीए अभी पॉइंट टू के पास आ गया है, बॉटम लाइन सैंतालीस परसेंट बढ़ी। और पिछले कई क्वार्टर्स से अगर आप देखो तो बैंक ऑफ महाराष्ट्र के परफॉर्मेंस में सुधार आया है, क्रेडिट डिपॉजिट रेशियो बहुत कंफर्टेबल लेवल 78% के आसपास है और इवन कासा भी 50% के आसपास है। मुझे लगता है ऐसे चुनिंदा बैंक जहां का परफॉर्मेंस अच्छी है या वैल्यूएशन अच्छे है, वहां ध्यान देना चाहिए। लार्ज कैप में आप एचडीएफसी बैंक या एसबीआई पे ध्यान दे सकते हो।
जी ठीक है, bank of Maharashtra, SBI, HDFC bank, इस पर ध्यान दीजिए और बाजार की इस गिरावट से घबराने की ज़रूरत नहीं है। और सही कह रहे हैं राजेश जी कि अभी हम ग्लोबल बाजारों की तरफ देख रहे हैं क्योंकि ट्रिगर नहीं है, लेकिन कल ट्रिगर आ जाएंगे और वो ट्रिगर होंगे। आज सेबी की बहुत ही अहम बोर्ड बैठक होने वाली है, एफएनओ को लेकर, एफपीआईज को लेकर कुछ बड़े फैसले हो सकते हैं, उससे ट्रिगर आ जाएगा। कल ऑटो बिक्री के नंबर आ जाएंगे सितंबर में, तो देखना होगा कि वो आंकड़े किस तरह से निकल के आते हैं। हालांकि कहा यह जा रहा है कि श्राद्ध के चलते थोड़े से नंबर्स कमजोर आएंगे और कल से ये तीन बड़े बदलाव भी होने वाले हैं जो आपकी स्क्रीन पर ये तीन तस्वीरें दिख रही हैं। आगे इस पर हम विस्तार से जानकारी भी लेंगे अपने सहयोगी से। एनएसई बीएसई के नए ट्रांजेक्शन चार्ज कल से लागू हो जाएंगे, एसटीटी में बढ़ोतरी कल से लागू होगी और बायबैक पर टैक्सेशन के नए नियम कल से आ जाएंगे। इस पर हम विस्तार से आगे बातचीत करेंगे, लेकिन पहले जरा ट्रेड समझ लेते हैं और चलेंगे आदित्य के पास। आदित्य बताइए, आपने बाजार में क्या खोजा है, कहां पर आपको स्ट्रेंथ दिख रही है या फिर कहां लगता है कि शॉर्ट करके पैसा बनाया जा सकता है?
देखिए, जैसे सुबह हमारा डिस्कशन हुआ था, मैंने बैंक Nifty पे सेल की राय दी थी। वहाँ से Nifty और 200-400 पॉइंट नीचे आ चुका है और मुझे लगता है कि सेल का ट्रेंड कंटिन्यू रहेगा, क्योंकि जैसा डिम्पी जी बता रहे थे, बहुत दिन से मीठे की आदत लग चुकी है, अब थोड़ा स्पाइसी खाना है, थोड़ा लाल मिर्च जैसा बाजार में दिख रहा है अभी। और I think 26,000 which is the important support वो ब्रीच हो चुका है। तो अभी यहाँ पे कॉल राइटर्स थोड़े से हावी हो चुके हैं और जो सेल का ट्रेंड है अब आई थिंक थोड़ा सा कंटिन्यू रह सकता है कल परसों की तरफ। और अक्टूबर की एक्सपायरी जिस हिसाब से चालू हो रही है, लगता है मोमेंटम इस तरफ भी चल सकता है। तो मेरा तो वैसे बाजार पे बेरिश का ही रुख है, बट दो मैंने डिफेंसिव काउंटर चुने हैं, दोनों फार्मा स्पेस से है। पहला स्टॉक है एरिस लाइफ साइंस, इसको बाय किया जा सकता है 1331, एसएल रहेगा 1250 का और टारगेट रहेगा 1410 का और 1490 का। सेकेंड स्टॉक है Fortis health care, again pharma defensive space से है, आ, इसको बाय कर सकते हैं 614 में, 590 रहेगा स्टॉप लॉस और 660 से लेके 700 का रहेगा टारगेट।
ठीक है, बढ़िया स्ट्रेटजी अच्छी है। देखिए, जब भी बाजार में थोड़ा सा जोखिम हो, खतरा हो, तो उधर शिफ्ट हो जाइए जहां पर थोड़े से आपको सुरक्षा दिखे। सुरक्षा देते हैं आपको ये फार्मा शेयर, एफएमसीजी शेयर, और वहां पर फोर्टिस खरीदने की सलाह देती की तरफ से 660-700 रुपए के टारगेट के लिए आप इसको खरीदिए 590 के स्टॉप लॉस के साथ। श्रीकांत जी, आपकी ट्रेडिंग कॉल्स कौन सी हैं? क्या वो मेटल में हैं, क्या वो मिड कैप बैंकिंग में हैं या कंजम्पशन वाले शेयर्स हैं? कहां पर आपको भरोसा है?
बिल्कुल, तो अभिषेक जी देखिए, मुझे लगता है कि इस मार्केट में मेटल्स तो मुझे लगता है कि ऑलवेज एक अच्छे ट्रेंडिंग मोमेंटम में रहेंगे। आज जो चाइनीज स्टॉक मार्केट में जो एक ओवरऑल टेक्निकल पैटर्न बना है वो क्लियरली इंडिकेट करता है कि यहाँ की जो तेजी है <clears throat> वो बरकरार रहेगी और, और बढ़ेगी, जिसका फायदा हमेशा ही मेटल सेक्टर को और कमोडिटीज को काफी मिलता है। तो हमें लगता है कि मेटल्स तो बिल्कुल हमें फोकस में रखने हैं। साथ ही साथ मुझे लगता है कि कुछ पीएसयूज में भी बार्गेन हंटिंग हो रहा है मार्केट में, ऐसा लग रहा है, क्योंकि कई सारे स्टॉक अपने इंपॉर्टेंट सपोर्ट्स के करीब आने के बाद अब वहां पे हमें कुछ रिवर्सल एक्टिविटी देखने मिल रही है। तो स्पेसिफिकली हमें लगता है कि बीएचईएल ये एक ऐसा स्टॉक है कि जहां पे हमें कुछ लॉन्ग की पोजीशन बनानी चाहिए, क्योंकि आज के दिन में उसमें काफी अच्छा एक रिवर्सल फॉर्मेशन बना है। ये स्टॉक 290 के करीब था, आज कुछ मॉर्निंग में फर्स्ट हाफ में जब करेक्शन आया था तब दो सौ चौहत्तर पचहत्तर के करीब था और अभी वापस 280 के करीब आ चुका है। तो मुझे लगता है 270 के स्टॉप लॉस के साथ भारत हेवी को लॉन्ग करना चाहिए। टारगेट्स नजर आते हैं 300 और पंद्रह के, तीन सौ पाँच के सॉरी। साथ ही साथ मुझे लगता है कि जो मेटल्स में मैंने कहा कि वहाँ पे तेजी बनी है और hindalco, नाल्को जैसे स्टॉक अपने ऑल टाइम हाइज में ट्रेड कर रहे हैं, जबकि कमोडिटीज में एक जस्ट एक रिवर्सल पैटर्न बना हुआ है। तो हमें लगता है कि इनमें और भी काफी अच्छा आउट परफॉर्मेंस हमें देखने मिलेगा। 210, 209 के करीब नाल्को नेशनल एल्यूमिनियम को लॉन्ग किया जा सकता है। हमें लगता है ये स्टॉक 220, 225, 235 के भी लेवल्स दिखा सकता है। और स्टॉप लॉस जो रखना है वो काफी नियर बाय का है, क्योंकि ये ब्रेकआउट लेवल है। तो 200 का स्टॉप लॉस रखें और टारगेट्स रखें 225 से लेकर दो सौ चौंतीस रुपए के। तो नाल्को और भेल, ये दो स्टॉक हमें लगता है करंट लेवल से खरीद के चलना चाहिए।
का वैसे भी नियम यह है कि अगर आप स्विंग ट्रेड करते हैं ना तो आपको ट्रेंडिंग स्टॉक्स लेने चाहिए। अगर आप वैल्यू हंटर हो तो आपको बॉटम बने हुए शेयर्स लेना चाहिए, और अगर आप बिल्कुल तेज़ी को चेस करते हो तो आपके पास सौदा पड़ा हुआ है तो आप उसको ट्रेलिंग स्टॉप लॉस के साथ काम करो। फर्स्ट ऑफ ऑल सौदे को मत डिसाइड करो सौदा क्या है, पहले अपने आप से डिसाइड करो कि हम कौन हैं। हम ट्रेडर हैं, हम स्विंग ट्रेडर हैं, हम लॉन्ग टर्म ट्रेडर हैं, हम हैं कौन। अगर आप अपने आप को पकड़ लोगे ना कि सिस्टम में मैं ये हूँ, तो आपको सौदा ढूँढने में, उसके स्टॉप लॉस लगाने में, टारगेट लगाने में थोड़ी आसानी होगी। ये मैंने कई साल अपना मार्केट को देने के बाद थोड़ी मैं इस, इस पॉइंट पे निकला हूँ। सौदा लेने के बाद हम अपने आप को डिफाइन करते हैं, एक्चुअली में डिफाइन आपको पहला करने चाहिए, ठीक। एनी how, अब थोड़ा हम और आगे बढ़ जाते हैं। एक ऑप्शंस का ट्रेड हम आपके सामने रखते हैं। विनय रजानी HDFC सिक्योरिटीज़ के मेरे साथ जुड़ रहे हैं, लेके आइए ऑप्शंस का चैंपियन। विनय जी नमस्ते, जरा बताइए सर कौन सा ऑप्शन ढूंढना है? I hope आप इंडेक्स में तो एक्सपेरिमेंट नहीं करेंगे, करेंगे स्टॉक्स में ही अभी।
यस यस डेफिनेटली अभी भी ऐसे मार्केट में भी आज जहाँ पे Nifty में अच्छी खासी करेक्शन देखी हमने, फिर भी काफी सारे लॉन्ग साइड पे अपॉर्चुनिटी दिख रही है मुझे। उसमें से एक ऑयल एंड गैस स्टॉक है जो काफी अच्छा लग रहा है, जो अपने ऑल टाइम हाई के आसपास ट्रेड कर रहा है, वो है इंद्रप्रस्थ गैस, जो एक सिटी गैस डिस्ट्रीब्यूशन कंपनी है। इसमें हमने एक कंसोलिडेशन देखा है पिछले तीन चार वीक से एक लेवल पे कंसोलिडेट कर रहा है, पर आज के सेशन में हमने देखा कि वो ब्रेकआउट देने की तैयारी में है। तो पूरा जो सेक्टर है वो भी अच्छा कर रहा है, एमजीएल का भी सेटअप काफी अच्छा है, तो उसकी जो मोमेंटम को देखते हुए और ओवरऑल ट्रेंड को देखते हुए मुझे लग रहा है आईजीएल का अक्टूबर मंथ का 560 का कॉल हम लॉन्ग कर सकते हैं, जो बीस रुपए पचास पैसे के आसपास ट्रेड कर रहा है। स्टॉप लॉस मैं यहाँ पे रिकमेंड करूँगा पंद्रह रुपए का और अपसाइड में टारगेट में रिकमेंड करूँगा थर्टी का। तो जो मैक्सिमम लॉस अगर हम स्टॉप लॉस से गिनते हैं तो पर लॉट सात हजार पाँच सौ साठ रुपए के आसपास का आपका मैक्सिमम लॉस पॉसिबल है। और हम टारगेट से गिनते हैं तो मैक्सिमम प्रॉफिट पर लॉट होगा तेरह हजार के करीबन। तो मेरे हिसाब से आईजीएल में ऑप्शन लॉन्ग कर सकते हैं अक्टूबर मंथ का 560 का कॉल।
ठीक है, डन सर। 560 वाली कॉल आप खरीद सकते हैं, बीस रुपये में आपको मिल जाएगी। स्टॉप लॉस होगा 15 का, टारगेट होगा 30 का, पाँच रुपये जाएंगे, दस रुपये आएंगे, रेशियो हो गया वन इस टू टू। ऐसे ही प्रॉफिट भी लिखा है तेरह और सात, ये वन इस टू टू है कैलकुलेट। एक लॉट के साथ एक्सपेरिमेंट कर लेना क्योंकि अभी मार्केट थोड़ा अच्छा। एक और पॉइंट, जब आप पोजीशन ले लो ना ऑप्शंस के अंदर, तो ऑप्शंस का पहला नियम बनता है कि उसके अंदर आप घाटा ना उठाओ, तो आपके रेट से थोड़ा भी ऊपर आई ना तो ट्रेलिंग स्टॉप लॉस डाल दो। सर बोले दस रुपये में क्या स्टॉप लॉस डालेंगे, ठीक है तीन रुपये ऊपर आ जाता है, एग्जाम्पल बता रहा हूँ, हाँ, मान लो बीस वाला माल तेईस से चौबीस हो जाता है, तब आप लगा लेना अपने ही खरीद का स्टॉप लॉस। उस केस के अंदर ये कंफर्म हो जाएगा कि अब आपको लॉस नहीं होगा। और ऑप्शंस के अंदर ना थोड़ी जल्दी जल्दी कीजिए कीजिएगा। होता क्या है कि ना हमारी आ, आ, हम हम जैसे समझते भी हैं जानते भी हैं, आपने कई बार सुना होगा जल्दी का काम शैतान का, लेकिन मार्केट में अगर जो ऑप्शंस का काम करता है ना उसमें शैतान का काम नहीं है, वो समझदारी का काम है। ऑप्शंस बहुत जल्दी स्विंग ऊपर नीचे मारती हैं, इसलिए टाइमली एग्जिट और टाइमली एंट्री करना बहुत ज़रूरी है। 50% युद्ध आप वहीं से जीत जाएंगे जब आप टाइमली एंट्री और टाइमली एग्जिट कर जाएंगे, बस इतना ध्यान रखिएगा। तो इसलिए बस ये ऑप्शंस के अंदर मेरे को ये पॉइंट और ऐड करना था। ठीक है जी विनय सर, बहुत शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच समय देने के लिए। राजेश सर के पास आता हूँ मैं एक पॉइंट पूछने के लिए। राजेश सर, इतनी उथल पुथल हो रही है पूरे गल्फ कंट्रीज़ में, है ना, आ, आप भी जानते हो कि इसराइल ने दो तीन देशों में और आतंकी ठिकानों पर हमले कर दिए, लेकिन ना तो क्रूड ना तो क्रूड से चीज़ें जो डरने वाली हैं वो कहीं दूर दूर तक नहीं दिख रही हैं। ऑयल मार्केटिंग कंपनीज बहुत बढ़िया हैं, आज भी मैं चेक कर रहा था ऑयल एंड गैस वाला सेक्टर सबसे बढ़िया रहा। ऐसा क्यों हो रहा है? सब लोगों को समझ में आ गई है कि हाँ ये डरना नहीं है, जो हो रहा है वो ठीक ही हो रहा है।
देखिए, जो हो रहा है ठीक हो रहा है, ये तो सही है कि आतंकवादी ठिकानों पे हमले हो रहे हैं। शॉर्ट टर्म में अगर आप देखोगे तो ये आपको क्रूड वगैरह के लिए चिंता की बात होगी, लेकिन अगर लॉन्ग टर्म में देखोगे तो इसके अच्छाइयां बहुत हैं। वो अपनी जगह है, वो पॉलिटिकल मुद्दा है, उस पर ज्यादा डिटेल में नहीं जाते हैं। लेकिन जहां तक क्रूड की और हमारे देश के स्टॉक्स वगैरह की बात है तो वो इस वजह से है क्योंकि अगर आप देखो तो पिछले कई महीनों से क्रूड जो है अस्सी डॉलर के नीचे ट्रेड कर रहा है। अभी शुक्रवार की अगर क्लोजिंग की बात की जाए तो बहत्तर डॉलर से भी नीचे ट्रेड किया, जो कि अपने सारे मूविंग एवरेजेस से नीचे है। और इतनी बड़ी खबर आने के बाद भी कोई बहुत बड़ा उछाल नहीं आया। दूसरे अगर आप देखेंगे तो लगातार ऐसी खबरें आ रही है कि सऊदी अरेबिया से और लीबिया से प्रोडक्शन बढ़ाया जाएगा, जिस कारण से बहुत ज्यादा कोई दिक्कत भी नजर नहीं आ रही है। और जब तक हमारे हिसाब से क्रूड अस्सी डॉलर के ऊपर नहीं जाता है तब तक ऐसी कोई बड़ी चिंता की बात नहीं है, और अस्सी डॉलर के ऊपर जाता फिलहाल दिखता नहीं है, क्योंकि बहत्तर किसे भी नीचे और अस्सी आठ डॉलर माने दस बारह परसेंट का गैप है। तो ये एक बहुत सेटिस्फाइंग बात है, खास करके भारत जैसे इंपोर्ट प्रधान देशों के लिए जहां 70 से 80 परसेंट जो खपत है वो इंपोर्ट की जाती है। तो ये हमारे लिए बहुत कंफर्टिंग फैक्टर है, जिस कारण से हमने देखा है न केवल ऑयल मार्केटिंग कंपनी बल्कि क्रूड से जुड़ी हुई कंपनी जैसे कि पेंट वगैरह है वो भी ठीक ठाक परफॉर्म कर रही है।
ठीक है, बस यही मेरे को आंसर आपसे समझना था, क्योंकि ना ये काफ़ी सारे लोगों के मन में दुविधा चल रही होगी। फिर पहले तो एक ही गल्फ कंट्री के अंदर ऐसा होता था तो ऐसा हो जाता था कि क्रूड रातों रात ही आठ आठ परसेंट का स्पाइक दे देता था। अब तो एक नहीं तीन तीन कंट्रीज इन्वॉल्व हैं, आतंकी ठिकानों पर हमले हो रहे हैं। और मैंने अभी थोड़ी देर पहले एक वीडियो देख रहा था कि लेबनान में तो बाकायदा एक ऑयल रिफाइनरी जो कि लेबनान की सबसे बड़ी रिफाइनरीज में से एक है, उस पर इजरायली हमला हुआ, उसके बावजूद भी क्रूड में कुछ वैसी हरकत नहीं आई। अच्छा, क्रूड में हरकत नहीं आई और क्रूड से जुड़े हुए जो इंडियन मार्केट के शेयर्स हैं उनमें एज सच कोई प्रॉब्लम भी नहीं आई है। तो जो आपने आंसर दिया है वो मेरे को लग रहा है काफ़ी सारे इन्वेस्टर्स के बीच में जो डाउट चल रहा होगा वो कंप्लीट हो रहा होगा। सितंबर ऑटो बिक्री के आंकड़े कैसे रहेंगे बताने के लिए सृष्टि हमारे साथ हैं। अगर पीसीआर सृष्टि हमारे साथ हैं तो ज़रा बताइए। एक काम करते हैं, अच्छा पहले ब्रेक ले लें, तो पहले ब्रेक लेते हैं फिर ब्रेक के बाद सृष्टि को जोड़ेंगे।
ब्रेक के बाद आपका फिर से स्वागत है। बाजार में कमजोरी बरकरार है, रिकवरी की कोई खास संकेत नहीं है। Nifty है सवा तीन सौ अंक नीचे और Nifty Bank की बात करें तो 800 अंकों के आसपास की गिरावट है। और बाजार के लिए कहीं ना कहीं इंतजार है कि सेबी की बोर्ड बैठक से क्या निकल के आता है, ऑटो कंपनीज के सितंबर की बिक्री के आंकड़े कैसे आते हैं। लेकिन कल से बाजार में तीन बड़े बदलाव भी होने जा रहे हैं। ये बदलाव कौन से हैं, कितना इंपैक्ट करेंगे आपको, पूरी डिटेल, डिटेल के साथ हमारे सहयोगी शरद दुबे हमारे साथ जुड़ गए हैं। शरद, बताइए क्या कुछ चेंजेस होने जा रहे हैं जिस पर नजर होनी चाहिए?
जी बिल्कुल, आप देखें तो ओवरऑल एफएनओ ट्रांजैक्शंस को लेकर ना बड़े चेंजेस आने वाले हैं और ये जो है एज अ ट्रेडर आपको इम्पैक्ट पड़ेगा। तीन अहम चीज़ें मैं पहले बता देता हूँ। एनएसई बीएसई के नए ट्रांजैक्शन चार्ज हैं, आपके सिक्योरिटीज ट्रांजैक्शन चार्ज में भी बढ़त देखने मिलेगी और इम्पोर्टेंटली बायबैक पे टैक्सेशन के नए नियम आने वाले हैं और ये जो है डायरेक्टली आपको इम्पैक्ट करेंगे अगर आप पार्टिसिपेंट हैं मार्केट के। तो सबसे पहले मैं बात करूंगा बीएसई के नए ट्रांजैक्शन चार्जेस को लेके। ध्यान से सुनिएगा, कल से जो है कैश और फ्यूचर ऑप्शंस एफएनओ के लिए जो है नए ट्रांजैक्शन चार्ज आ रहे हैं। सेबी ने जो है आप कह सकते हैं एक समान प्लेटफॉर्म फीस जो है लागू करने का जो है आदेश दिया था और Sensex और जो आप कह सकते हैं बैंकेक्स के ऑप्शंस है वह एक करोड़ रुपए के टर्नओवर पर जो है तीन हज़ार दो सौ पचास रुपये का फीस रहेगा। ध्यान से सुनिएगा, एफएनओ सेगमेंट में अन्य कॉन्ट्रैक्ट्स के लिए भी चार्ज में बदलाव नहीं देखने मिली है।
Sensex 50 ऑप्शंस की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे जो है स्टॉक ऑप्शंस के प्रति करो जो है आप कह सकते हैं पाँच सौ रुपये फ्री रहेगा एक करोड़ को लेके, और इंडेक्स और स्टॉक फ्यूचर्स के लिए कोई ट्रांजैक्शन फीस नहीं है। ये बीएसई से आया है, लेकिन एनएसई से अगर बात करें तो यहाँ पे भी ट्रांजैक्शन चार्जेस में चेंजेस आया है। सबसे पहले एक लाख के ट्रेडिंग के वैल्यू पर कैश में लगभग तीन लाख का ट्रांजैक्शन फीस रहेगा। इक्विटी फ्यूचर्स में लगभग एक लाख के जो ट्रेडिंग वैल्यू में ऑलमोस्ट आप कह सकते हैं 1.73 लाख का फीस रहेगा। और वही अगर हम बात करें इक्विटी ऑप्शंस का तो यहाँ पे जो है एक लाख के प्रीमियम वैल्यू पर फीस पैंतीस रुपया का रहेगा। अगर बात करें आपके करेंसी फ्यूचर्स की तो एक लाख रुपए के ट्रेडिंग वैल्यू पे पैंतीस पैसे का फीस, और आखिर में करेंसी ऑप्शंस की अगर बात करें तो यहाँ पे एक लाख का ट्रेड पे प्रीमियम वैल्यू जो है उसका फीस लगभग इकतीस रुपये का रहेगा। बीएसई का चेंजेस हमने बता दिया, एनएसई के चेंजेस आपको बता दिए, लेकिन जो ओवरऑल ट्रेडिंग है यहाँ पे सिक्योरिटीज ट्रांजैक्शन टैक्स जो एसटीटी होता है वो महंगा हो जाएगा। एसटीटी की बढ़ोतरी जो है कल से लागू होने वाली है। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन ने बजट में ये ऐलान किया था, अब जो है इफेक्टिव होने वाला है ये एक अक्टूबर से। फ्यूचर्स ट्रेडिंग पर S T T point zero one two five percent से बढ़ के ऑलमोस्ट पॉइंट ज़ीरो टू परसेंट हो जाएगा। वही ऑप्शन ट्रेडिंग पर भी सरकार पॉइंट वन परसेंट एस जो है वसूलेगी। आखिर में अगर बात करें एफ एन ओ के रिटर्न भागीदारी घटाने की, मकसद जो है एस टी टी में बढ़ोतरी के लिए किया गया है। इसके अलावा आखिर में बायबैक चेंजेस भी रहने वाले टैक्सेशन के, और ये बहुत इंपॉर्टेंट है। पहले मैं बता दूं, बजट में वित्त मंत्री ने टैक्स नियम में बदलाव की जो है प्रस्ताव दिया था, अब उसका वो इम्पैक्ट आ रहा है। अब कल से टैक्स की जो देनदारी है, जो टैक्स का इंसिडेंस लगने वाला है, वो कंपनी पे नहीं लगेगा, शेयर होल्डर पे लगेगा, यानी कि आप पे लगेगा अगर आप पार्टिसिपेट करें बाजार में। बायबैक से कमाई कैपिटल गेन नहीं, अब डिविडेंड के रूप में जो है क्लासीफाई किया जाएगा। द टैक्सेशन होगा डिविडेंड के डेफिनेशन को लेके। बायबैक से कमाई की कोई भी टैक्स पे जो है कुल आय को जो है जोड़ा जाएगा, अब ओवरऑल एग्रीगेट किया जाएगा, उसके बाद टैक्स का जो स्लैब रहेगा उस हिसाब से आपको टैक्स किया जाएगा। तो ये जो है बायबैक के भी नए टैक्सेशन रूल्स देखने मिले, और हमने भी देखा पिछले दो महीने में बड़े-बड़े बायबैक्स जो है कंपनीज ने भी की थी। तो ये ओवरऑल जो है इंपॉर्टेंट मूवमेंट्स है जो as a trader, as a investor आपको ध्यान रखने चाहिए। एक अक्टूबर से ये लागू होंगे।
ठीक है, शुक्रिया शरद। तो बाजार में ये तीन बदलाव, इस पर आपकी नज़र होनी चाहिए क्योंकि आपकी ट्रेडिंग को कहीं ना कहीं आपकी जेब को ये इम्पैक्ट करेगा। लेकिन चलिए कुछ स्टॉक्स की तरफ फिर से लौटते हैं और व्यू लेते हैं। अब श्रीकांत जी, आप जरा ना एनएमडीसी पर जरा व्यू दीजिए। आठ सत्तर में करीब सोलह सत्रह परसेंट ये शेयर चल गया है और कहीं ना कहीं आज हमने जो देखा कि सिंगापुर आयरन और फ्यूचर ग्यारह परसेंट ऊपर चला गया था, उसका बेनिफिट भी मिल रहा है एनएमडीसी को। एनएमडीसी 245 का भाव है, आप क्या टारगेट सुझाएंगे इसमें और क्या आपको उम्मीद है कि तेजी बनी रहेगी या फिर थोड़ी प्रॉफिट टेकिंग कर लें इसमें?
तो देखिए, मुझे लगता है कि मेटल्स में तेजी और भी बरकरार रहेगी और यहाँ पे सबसे पहले जहाँ पे भी हमने अंडर परफॉर्मेंस देखा है वहाँ पे एक पुल बैक की रैली बनेगी और जहाँ पे ब्रेकआउट बना है वहाँ पे नए लेवल्स हम देख सकते हैं, जैसे कि नाल्को, hindalco के बारे में मैंने कहा। बट एनएमडीसी अगर देखा जाए तो इसके जो प्रीवियस हाइज थे वो 280, 290 के करीब के थे अभिषेक जी, और वहाँ से लगातार गिरते हुए स्टॉक 204, 205 के करीब आया था, तो काफी बड़ा रिट्रेसमेंट इसमें हुआ था। अब इसका पुल बैक हो रहा है और मुझे लगता है ये पुल बैक जारी रहेगा जब तक इसने एक, एक बेरिश गैप छोड़ा था तकरीबन 270 के करीब। तो 270, 275 के टारगेट्स मुझे नजर आते हैं। मुझे लगता है करंट लेवल से भी पोजीशंस में बने रहे, इन्वेस्टमेंट्स में बने रहे। कोई भी करेक्शन आता है तो इनफैक्ट उसमें लॉन्ग की पोजीशन बनाई जा सकती है। सपोर्ट्स यहाँ पे बने हैं 235, 234 के करीब के, तो वहाँ पे अगर स्टॉक आता है तो शॉर्ट टर्म ट्रेडर्स लॉन्ग की पोजीशन बना सकते हैं। और अगर कोई इन्वेस्टमेंट्स अगर पड़ी हो या करंट लेवल से लॉन्ग ट्रेड पड़ा हो तो मुझे लगता है एटलीस्ट 270 तक इसे पकड़ के रखें।
ठीक है, 270 तक एनएमडीसी का शेयर जा सकता है। आप गिरावट पर भी इसको और ऐड कर सकते हैं। दो सौ पैंतीस रुपए का बढ़िया सपोर्ट इसके लिए बन रहा है एनएमडीसी के लिए। लेकिन चलिए तीन बज गए हैं और हमारे खास सेगमेंट मार्केट एट थ्री का वक्त हो गया। हमारे सहयोगी गौरव जावलेकर हमारे साथ तैयार हैं। गौरव, बताइए कौन सी खबरें आई हैं और उनका क्या असर हो रहा है?
जी हाँ, तो आज अगर हम बात करें खबरों की तो सबसे पहले बात करते हैं बैंक ऑफ महाराष्ट्र की, क्योंकि यहाँ पे मीडिया रिपोर्ट सजेस्ट करते हैं कि कहीं पे कंपनी जो है वो क्यूआईपी के साथ आ सकती है। 3500 करोड़ तक का एक क्यूआईपी जो है वो हमें बैंक की तरफ से देखने को मिल सकता है। अगर हम बात करें तो एक इनलाइन है स्ट्रैटेजी के साथ, जैसा कि पहले ही मैनेजमेंट ने कहा था कि कहीं पे जो लिक्विडिटी और बाकी सब इशूज़ है इसके लिए वो क्यूआईपी के साथ आ सकती है। तो इसके वजह से हमने देखा कि एक पॉजिटिव अपटिक जो है वो आज के दिन में हमें बैंक ऑफ महाराष्ट्र में देखने को मिला। अगली बात करते हैं एनबीसीसी की, क्योंकि फिलहाल में ही कंपनी को एनएचएआई से एक कॉन्ट्रैक्ट मिला है जिसकी वैल्यू जो है वो 101 करोड़ होने वाली है और इसकी वजह से एक पॉजिटिव अपटिक हमें इस काउंटर में भी देखने को मिला था। अगली बात करते हैं औरोबिंदो फार्मा की, क्योंकि यूएसएफडीए ने कहीं पे जो इंस्पेक्शन है वो कंप्लीट किया है उनका, तेलंगाना की एक साइट थी वहाँ पे और उसमें 10 ऑब्जर्वेशंस आए हैं यूएसएफडीए की तरफ से और इसके बाद हमने देखा कि एक जो प्रेशर है वो हमें स्टॉक प्राइस में देखने को मिला था। इसी के साथ साथ अगर हम बात करें जिंदल स्टेनलेस की, तो वहाँ पे कंपनी ने एक नया करार किया है अभी सीजे डार्सिल के साथ ये जो है करार किया है। इसके करार के चलते हुए कंपनी जो है कंटेनर्स बनाने के लिए मदद करेगी इस कंपनी को। इसके चलते हुए कहीं पे लाइट वेट और सस्टेनेबल स्टेनलेस स्टील जो है उसको यूज़ करके कंपनी कंटेनर बना सकती है और इसकी वजह से इस स्टॉक में नज़र रखना भी काफ़ी ज़रूरी है। और आखिर में बात करते हैं एनएमडीसी की। इसमें हमने देखा कि आज के दिन में एक फोर परसेंट का अपटिक हमें देखने को मिला और इसका मेन रीज़न ये है कि अगर हम बात करें आयरन और प्राइजेस की, तो ग्लोबल मार्केट में आयरन और प्राइजेस जो है वो कहीं पे ऊपर जाते हुए हमें देखने को मिले। ऑलमोस्ट एट परसेंट से ये जो आयरन और प्राइजेस है वो ऊपर गए थे और इसके मेन रीज़न ये है कि चाइना में जो हाउसिंग मार्केट है वहाँ पे एक थोड़ा ईजिंग जो है वो हमें देखने को मिला था गवर्नमेंट की तरफ से और इसके बाद ये जो बुलिश व्यू है वो आयरन ओर के ऊपर देखने को मिला और इसी के चलते हुए एनएमडीसी पे भी देखने को मिला। तो खबरों के दम पे इन सब स्टॉक्स पे आज हमारी नज़र बनी रही क्योंकि एक अच्छा ट्रैक्शन हमें देखने को मिला था।
आगे जाके भी इन सब स्टॉक्स में नजर रखना काफ़ी ज़रूरी रहेगा।
ठीक है, बहुत शुक्रिया गौरव ये कार्यक्रम में जुड़ के सब कुछ बताने के लिए। देखिए मार्केट के अंदर करीब साढ़े आठ सौ पॉइंट से ज़्यादा की गिरावट है। बैंक Nifty तो ऑलमोस्ट डेज लो टेस्ट कर रहा है और इसने आज ही आज में, हाँ आज ही आज की लेवल बता रहा हूँ मैं, आज ही आज में इसने तिरपन पाँच सौ तोड़ा, आज ही आज में तिरपन हज़ार भी तोड़ा और आज ही आज में बावन हज़ार नौ सौ की दहलीज पे आ चुका है। ये ये लेवल्स का एक दिन में टूटना, देखिए एक पुरानी कहावत है मार्केट के अंदर कि अति हर चीज़ की बुरी होती है, अति चलना अति टूटना दोनों ही खतरनाक है, छोटे समय में होगा। उससे क्या होता है कि रिटेल थोड़ा कंफ्यूज हो जाता है। इंस्टीट्यूशनल्स तो कर सकते हैं काम, उनके पास एल्गो है, उनके पास पैसे का फंड है, उनके पास इंटेलेक्चुअल माइंड्स है, बट रिटेल के पास सिर्फ और सिर्फ एक लैपटॉप और एक सॉफ्टवेयर है, या फिर ज़्यादा से ज़्यादा टीवी देखेंगे, ज़्यादा से ज़्यादा दो चार ग्रुप के अंदर एडिट होंगे, तो इससे ज़्यादा नहीं हो पाता। और मैं उनकी मुसीबत समझ सकता हूँ कि जब चल रहा था तभी समझ में आ रहा था कि एक और बात, 25,800 से लेकर 26,200 के बीच में रिटेलर्स ने कुछ नहीं कमाया, वो तो खरीद ही नहीं पाए क्योंकि यूफोरिया था। और 26,200 से इस 25,800 के बीच में रिटेलर बेच ही नहीं पाए क्योंकि वो यूफोरिया एकदम से छट गया। ठीक है, तो सृष्टि को भी जोड़ के हम ऑटो सेल्स के नंबर भी पता कर लेंगे, लेकिन इसी बात पे एक बार जरा श्रीकांत जी से एक व्यू पॉइंट लेते हैं। श्रीकांत जी, आज की जो गिरावट है, आ, मेरे को दो तीन पॉइंट्स पे थोड़ा ये लग रहा है कि आ, छोटा सा एक्सपेरिमेंट कर सकते हैं क्या हम किसी इंडाइसिस में कर सकते हैं, कोई कॉल पुट वगैरह अगर आपके दिमाग में चल रहा हो तो कुछ?
यहाँ पे जैसे कि सी मैं जैसे अभी आप गाइड करते रहते हो ट्रेडर्स को, हम भी जो हमारे यहाँ पे जो कुछ खुद एक्सपर्ट्स रहते हैं अपने हिसाब से जो ट्रेडिंग करते हैं, हम उनको यही बताते हैं कि जो अपने सपोर्ट्स आपने एस्टेब्लिश करके रखे या इतने दिनों से आपने जिन सपोर्ट्स को फॉलो किया है या जिस थियरी को भी फॉलो किया है एज अ सपोर्ट और रेजिस्टेंस, उसे काफी स्ट्रिक्टली फॉलो करें। अगर आप रिट्रेसमेंट्स ड्रॉ करते हो तो मुझे लगता है कि जो सपोर्ट्स निकल के आ रहे हैं Nifty के लिए वो पच्चीस सात सौ के हैं। अगर आप एवरेजेस को फॉलो करते हो तो 20 दिन का जो एवरेज है Nifty का वो तकरीबन पच्चीस पाँच सौ के करीब है। तो इन लेवल्स के करीब ही Nifty को मुझे लगता है कि देखा जा सकता है। पच्चीस सात सौ के करीब मुझे लगता है बिल्कुल Nifty में कुछ लॉन्ग की पोजीशन बनाई जा सकती है और इसी वजह से मुझे लगता है कि Nifty से दूर रहे। लेकिन बैंक Nifty अपने इंपॉर्टेंट सपोर्ट के करीब आ चुका है। इनफैक्ट अगर हम 20 दिन के एवरेज को या एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज को भी देखें तो हम लोग काफी एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट्स पे है। और पिछले दिनों में जब मार्केट में एक बैंक Nifty में अच्छी तेजी बनी थी तब हमने बावन नौ सौ के बाद ही बड़ी तेजी देखी थी। तो हमें लगता है कि इन लेवल्स के करीब बिल्कुल बैंक Nifty में कुछ कॉल की पोजीशन बनाई जा सकती है और यहाँ पे कुछ कॉन्ट्रा व्यू के साथ लॉन्ग किया जा सकता है। और जैसे आपने बताया वैसे कि एक्सेस बैंक Nifty गिरा हुआ है तो बिल्कुल यहाँ पे कॉन्ट्री कॉन्ट्रा पोजीशन बनाई जा सकते हैं। मेरे पास अभी राइट नाउ ऑप्शन के रेट्स अवेलेबल नहीं है, लेकिन मैं कहूंगा कि जो एट द मनी के कॉल ऑप्शन है वहां पे हमें लगता है कि कुछ लॉन्ग की पोजीशन हमें ढूंढनी चाहिए।
तो सर वैसे तो मैं सृष्टि को जोड़ के भी ऑटो सेल्स के नंबर पता करता, सृष्टि से मैं एक मिनट और समय ले रहा हूँ। सर जब बात इतनी छिड़ी गई है तो मैं एक कॉल मैं आपको दिखाना चाहता हूँ। ये एक तारीख की डेरिवेटिव एक्सपायरी है, यानी कि कल की एक्सपायरी होने वाली कॉल है। दो सौ ग्यारह रुपये की चल रही है, स्ट्राइक है सर तिरपन हज़ार की। एक बार आप चेक कर लो, क्योंकि इसकी जो पुट है ना वो बढ़ नहीं रही है। जब पुट बढ़ना बंद हो जाएगी इसका मतलब कॉल कभी भी बढ़ सकती है। अभी तो उतनी स्पीड से नहीं बढ़ रही है बट कभी भी बढ़ सकती है। आप एक बार जरा चेक कर लो, 53,000 की कॉल दो सौ दस रुपये में मिल रही है, एक तारीख की डेरिवेटिव एक्सपायरी है। अगर कोई ट्रेड है तो बता दो, नहीं तो छोड़ देंगे, कोई ज़बरदस्ती का सौदा नहीं है सर।
नहीं, बिल्कुल लिया जा सकता है डिम्पी। तिरपन हजार के करीब सी 200 पॉइंट का रिस्क तो हमें ऐसे कॉन्ट्रा बेट्स में लेना चाहिए, क्योंकि आ, क्या होता है ना कि एक तो सबसे पहले इस मार्केट का जो ओवरऑल ट्रेंड है, लॉन्ग टर्म या मीडियम टर्म ट्रेंड देखिए वो काफी स्ट्रांग है। शॉर्ट टर्म ट्रेंड भी अगर आप देखा जाए तो वहां पे कोई डाउन ट्रेंड नहीं है, इट्स अ करेक्टिव पैटर्न, और करेक्टिव पैटर्न अपने इंपॉर्टेंट सपोर्ट्स के करीब सेटल होते हुए भी हमने कई बार देखा हुआ है। तो हमें लगता है बिल्कुल तिरपन हजार के करीब जो 210, 215 के करीब या 225 के करीब भी अगर कोई कॉल ऑप्शन मिल रहा है, बिल्कुल इसे लॉन्ग किया जा सकता है। देखिए यहाँ पे आपको जो रिस्क लेनी पड़ेगी वो ऑलमोस्ट मुझे लगता है कि पूरे 200 पॉइंट की रिस्क लेंगे तभी जाके इसमें कुछ बन सकता है ट्रेड, क्योंकि क्या होता है ना कि एक्सपायरी के दिन पे काफी वॉलेटिलिटी बढ़ती है और टाइम बेसिस पे भी कुछ टाइम इरोजन भी हमें प्रीमियम्स में देखने मिलता है। अगर ऐसे कुछ हुआ तो शायद ये कॉल घट के 100 या 75 के करीब आ सकता है, लेकिन जैसे इसमें एक रिवर्सल एक्टिविटी बनेगी I am very much sure कि ये कॉल शायद 400 या सवा चार सौ तक भी जा सकता है। तो काफी अच्छा रिस्क रिवॉर्ड रेशो है, बिल्कुल मुझे लगता है कि करंट लेवल से तिरपन हजार के कॉल ऑप्शंस बैंक Nifty के लिए जा सकते हैं।
दो सौ दस रुपये के आसपास चल रही है, छोटा मोटा देख लेना आप अपने हिसाब से, अगर ले पाओ, छोटी मोटी कॉल्स वगैरह है ये, हाँ तो आप एक्सपेरिमेंट करना चाहो तो एक लैब टेस्टिंग वाला करना, एक दो लॉट का, वो भी छोटा सा ही करना, बस उसके लिए मैं एक राइडर आपके सामने रख रहा हूँ। सृष्टि को अपने साथ जोड़ते हैं, ऑटो सेल्स के नंबर आ रहे हैं, अनुमान कैसे होंगे एक बार ज़रा समझ लेते हैं। सृष्टि आप सुबह बता रहे थे कि इस बार के जो नंबर्स आएंगे उसमें क्योंकि श्राद्ध का पूरा पंद्रह दिन चौदह दिन वो काउंट होके आएंगे, यानी कि एक दो दिन छूट गए बस, है ना। तो सेल्स के नंबर ज़्यादा ख़राब आ रहे हैं क्या, खासकर टू व्हीलर्स के?
नहीं, टू व्हीलर्स के नंबर्स ख़राब तो नहीं आ रहे हैं, पर आप जिस तरीके से गिरावट आज देख रहे हैं उसका अहम कारण ये है कि फेस्टिव सीजन के पहले, क्योंकि अभी एक ये जो डल पीरियड है, जैसा आप भी बता रहे थे, श्राद्ध का समय चल रहा है, ऐसे में कंपनीज भारी डिस्काउंट दे रही हैं। अब दो फैक्टर्स हैं कि अब जो नए मॉडल्स हैं उनमें भी डिस्काउंट मिल रहा है और कई सारी आइस की जो व्हीकल्स हैं जहाँ पे पेट्रोल और साथ ही जो अलग तरीके की टेक्नोलॉजी की जो बाइक्स आती हैं उससे ज़्यादा सस्ती अब ईवी की बाइक्स आ रही हैं। अब ऐसे में हीरो मोटोकॉर्प और bajaj auto जो है शायद आगे बढ़कर जो है डबल डिजिट डिस्काउंट दे रहे हैं, तो इससे थोड़े से कंसर्न ज़रूर हैं और आप देख सकते हैं कि टू व्हीलर काउंटर्स में गिरावट है। पर अब नंबर्स की बात करें तो इस बार जो है शायद टू व्हीलर्स और ट्रैक्टर के जो नंबर्स रहेंगे वो थोड़े से स्थिर आते हुए दिखेंगे।
अच्छे साइड पे उम्मीद कर रहे हैं। हालांकि इसमें पैसेंजर व्हीकल और साथ ही साथ अगर हम कमर्शियल व्हीकल सेगमेंट की बात करें तो वहाँ पे बहुत ज़्यादा एक्साइटमेंट नहीं रहेगा। अगर सबसे पहले हम बात करें पैसेंजर व्हीकल सेगमेंट की तो यहाँ पर भी डिस्काउंट्स बढ़ते हुए नजर आ रहे हैं और कई समय से जो कंसर्न है डीलर इन्वेंट्री का ये लगातार चल रहा है। इसके अलावा ट्रैक्टर डिवीजन में महीने दर महीने डबल जो है सेल्स होने की उम्मीद है, वो इसलिए क्योंकि जो मानसून का सीज़न है वो काफ़ी अच्छा रहा है, साथ ही साथ फार्मर्स के सेंटिमेंट्स भी इम्प्रूव हुए हैं। आइए अब क्विकली आपको नंबर्स के फ्रंट पे ले जाते हैं। अगर हम पैसेंजर व्हीकल सेगमेंट की बात करें तो यहाँ आप देख सकते हैं महीने दर महीने कुछ बहुत ज़्यादा एक्साइटमेंट नहीं है। सिर्फ Tata Motors passenger vehicle segment है जहाँ पे पिछली बार एक डिसअपॉइंटमेंट हाथ लगी थी, तो शायद इस बार थोड़ा सा महीने दर महीने वो कैचअप करती हुई नजर आए। टू व्हीलर सेगमेंट में अगर हम देखें तो तमाम काउंटर्स हैं जहां पे डबल डिजिट महीने दर महीने ग्रोथ की उम्मीद है। हीरो मोटोकॉर्प देख लीजिए, bajaj auto, यहाँ पर एक अच्छी ग्रोथ देख सकते हैं, पर जैसा कि मैंने बताया डिस्काउंट्स के चलते जो है आज इन सभी काउंटर्स की भारी पिटाई हो रही है। इसके अलावा कमर्शियल व्हीकल सेगमेंट में भी बहुत ज़्यादा उम्मीदें नहीं है। देखिए कमर्शियल व्हीकल सेगमेंट में उम्मीदें आज से तीन महीने पहले बहुत ज़्यादा थी, अब जाके जो है थोड़ी सी धीमी गति से जो है कंपनीज ग्रो कर रही हैं। आ, साल दर साल देखिए, क्योंकि एक साइक्लिकल फैक्टर होता है, यहाँ पे एक डिक्लाइन ही हम शायद आते हुए देखें। और आखिरी में ट्रैक्टर डिवीजन, यहाँ पे महिंद्रा एंड महिंद्रा की बात कर लीजिए या फिर एस्कॉर्ट्स, यहाँ पे हम देख पा रहे हैं कि महीने दर महीने हंड्रेड परसेंट तक की ग्रोथ आप देख सकते हैं। तो ये कुछ तमाम आंकड़े हैं जहाँ पे हमारी रहेगी नज़र, ये उम्मीदें हैं। पर जी हाँ, टू व्हीलर सेगमेंट और साथ ही साथ ट्रैक्टर डिवीजन पे खास तौर से नज़र रहेगी।
ठीक है, चलिए ये सारे के सारे नंबर्स आपने मोटा मोटी देख लिए होंगे। वैसे तो व्यू पॉइंट लेना था मेरे को, लेकिन उससे पहले एक छोटा सा ब्रेक लेना है। एक ब्रेक ले लेता हूँ और उसके बाद आता हूँ। और वो जो 210 वाली कॉल है ना, वैसे वायदा वे वो 226 हो चुकी है। हम किसी वजह से वो स्ट्राइक आपको मैं दिखा नहीं पा रहा हूँ, लेकिन अगर आप वो नोटिस कर रहे होंगे तो 228 230 का रेट ऑलरेडी आ चुका है मेरे पास तो उसका। ठीक है जी, आगे बढ़ के इसके बारे में थोड़ा और डिस्कस करेंगे हम। अभी आपके स्क्रीन पर रहेंगे। एक काम करता हूँ, आदित्य अरोड़ा से थोड़ी हेल्प लेते हैं। आदित्य अरोड़ा, आप ऑटो में से कोई फेवरेबल ट्रेड बता सकते हैं ऑन बोथ द साइड, जिसका स्ट्रक्चर बहुत ज़्यादा ख़राब हो और जिसका स्ट्रक्चर बहुत ज़्यादा ठीक हो। जो और सेल्स के नंबर है वो हम स्क्रीन पे दिखाई रहे हैं, आप भले इसमें नहीं भी जाना चाहो तो भी आपका काम चल जाएगा। आप स्ट्रक्चर के हिसाब से बता दो कौन सा ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है कौन सा ज़्यादा वीक है, एक एक शेयर दे दोगे काम चल जाएगा।
देखिए डिम्पी जी, एक स्टॉक जिसका स्ट्रक्चर कुछ समय से बिगड़ रहा है वो है टाटा मोटर्स। आ, कुछ टाइम पहले स्टॉक ने हाई लगाया था 1175, फिर वहां से स्टॉक उतर के 1025 आया, फिर एक रिकवरी आई, फिर वापस 950 आया। तो टेक्निकली यहाँ पे लोअर लो लोअर टॉप्स बन रहे हैं, तो टेक्निकली एक बेरिश पैटर्न है। और अगर आप ऑप्शन एक्टिविटी देखें तो वो भी थोड़ी सी बेरिश टर्न हो रही है। तो थोड़ा सा पोजिशनल व्यू ले तो मुझे लगता है कि ये स्टॉक वापस एक नए लो की तरफ जा सकता है, जो है 950 से लेके 900।
तो मेरा टाटा मोटर्स पे बेरिश व्यू है और डिस्क्लेमर भी देना चाहूंगा, क्लाइंट को भी पोजिशनली सेल व्यू के साथ दिया है। तो ये टाटा मोटर्स को नजर में रखना चाहिए, बेरिश पोजीशन बना के, अ, इसमें फायदा किया जा सकता है।
टाटा मोटर्स में मंदी का व्यू ले सकते हैं, दो परसेंट नीचे ये शेयर है, नौ सौ चौहत्तर रुपये का भाव है। लेकिन चलिए तीन बज के बीस मिनट हो गए हैं, हम समझ ले, लेते हैं कि आपके लिए बीटीएसटी या फिर एसटीबीटी के मौके कहां पर बन रहे हैं। श्रीकांत जी, शुरुआत आपसे करेंगे, सौदा क्या है सर आपका, खरीदारी करेंगे या फिर सेल के कॉल्स आपकी तरफ से भी हैं? श्रीकांत जी?
अ, बिल्कुल, तो देखिए मुझे लगता है कि मेटल्स में हमें लगता है कि तेजी लगातार जारी रहेगी और मेटल स्टॉक्स में कोई ना कोई किधर ना किधर ट्रेड्स मिलते रहेंगे। यहाँ पे हमें लगता है स्पेसिफिकली, अ, टाटा स्टील के, अ, स्टॉक को लॉन्ग किया जा सकता है। <clears throat> करंट लेवल्स 168 के करीब के हैं। हमें लगता है स्टॉक कम से कम शॉर्ट टर्म में 175, 177 के लेवल्स दिखा सकता है। तो टाटा स्टील को लॉन्ग करें और 164 का स्टॉप लॉस रखें और टारगेट्स रखें यहाँ पे 177 के।
ठीक है, एक सौ सतहत्तर का लक्ष्य टाटा स्टील के लिए, एक सौ चौंसठ रुपए का स्टॉप लॉस। आज साढ़े बारह बजे दोपहर में हमारे साथ रचना वैद्य जुड़ी थी, उनका भी कन्विक्शन था टाटा स्टील और उन्होंने भी एक सौ पचहत्तर रुपए के टारगेट सुझाए थे टाटा स्टील के शेयर को लेकर। तो लॉन्ग करने की सलाह है, मेटल में ही आपके लिए कमाई के सौदे निकल के आ रहे हैं। आदित्य, आपकी नजर कहां पर है, बीटीएसटी या फिर एसटीबीटी? आपका हम देख रहे हैं कि थोड़ा सा झुकाव जो है ना वो मंदी की तरफ ज्यादा है, तो उम्मीद करके चलेंगे कि सेल की कॉल आएगी आपकी तरफ से।
अ, बिल्कुल आपने एकदम सही पकड़ा है, मेरी <laughs> मेरा झुकाव थोड़ा सा मंदी की तरफ है और बेरिश व्यू मुझे बाजार में थोड़ा बेरिश ट्रेंड लग रहा है। तो Nifty पे भी एस टी बी टी एक व्यू ले सकते हैं और अ, समझ के चल रहा हूँ कि ओवरनाइट कुछ न्यूज के हिसाब से हल्का फुल्का गैप अप शायद हो सकता है, बट ओवरऑल मुझे लगता है कि दिन नेक्स्ट डे शायद नीचे की तरफ सेटल हो सकता है। तो उस हिसाब से Nifty एक सेल कॉल है Nifty फ्यूचर्स पे 26,002 में अभी बेचा जा सकता है इसको। स्टॉप लॉस रखेंगे 26,200 का और टारगेट रहेगा 25,800 का।
ठीक है, Nifty में आपको ये सौदा लेने की सलाह है आदित्य की तरफ से। राजेश जी, आपसे ना एक बार रिलायंस पर व्यू चाहिए, थोड़ा सा लंबा व्यू ही दीजिएगा, क्योंकि कुछ नेगेटिव चीजें तो है नहीं रिलायंस के लिए जो आज ये तीन साढ़े तीन परसेंट शेयर नीचे है। क्या ये गिरावट री एंट्री का मौका दे रही है निवेशकों को?
जी अभिषेक जी, बिल्कुल दे रही है। अगर आपका 9 से 12 महीना या उससे ज्यादा का नजरिया है तो रिलायंस जैसे स्टॉक में आपको बिल्कुल बने रहने चाहिए, हर पोर्टफोलियो में रहने उचित है। अब कंपनी की थोड़ी बात करें तो जो दो बड़े इनके बिजनेस है जिसमें बड़े कैपिटल लग रहे थे, एक तो जियो और टेलीकॉम, जियो टेलीकॉम और रिटेल, दोनों में इनका केपेक्स लगभग पूरा हो चुका है, तो अब वहाँ से हमारी परफॉर्मेंस इनकी अच्छी होती हुई नजर आएगी। दूसरी, जियो में जो टैरिफ हाइक हुआ है उसके बाद जो आरपू एक सौ अड़तालीस रुपए के आसपास टिका हुआ था, एक सौ इक्यासी रुपए के आसपास, वहाँ से सुधार होता हुआ नजर आएगा। तीसरे, O2C business में भी थोड़ा सा सुधार होता हुआ नजर आएगा। रिटेल की बात करें तो 18,000 के ऊपर के इनके स्टोर्स हैं। जियो टेलीकॉम में अगर सेगमेंट में देखा जाए तो इस वक्त दो ही प्लेयर ऐसे हैं बाजार में जिसकी चर्चा की जा सकती है। और अभी फिलहाल वीकेंड पे उन्होंने एक नया प्लान लॉन्च किया जो पचहत्तर रुपए में 28 दिन आपको अढ़ाई जीबी डेटा के साथ दे रहा है, तो वो अपने आप में बहुत अट्रैक्टिव है, जिसमें ओटीटी प्लेटफॉर्म्स भी है। तो सारी चीजें इसके फेवर में जा रही हैं। और दूसरी सबसे बड़ी बात अगर आप देखो तो जब भी इनका कोई कॉर्पोरेट अनाउंसमेंट आएगा, चाहे वो डीमर्जर को लेकर के हो या आईपीओ को लेकर हो, कब आएगा समय की अभी कहा नहीं जा सकता, लेकिन ये तो तय है कि जियो का और रिलायंस रिटेल का कभी ना कभी कोई कॉर्पोरेट अनाउंसमेंट आएगा तो एक एडेड ट्रिगर होगा। मैं, मुझे लगता है कि लंबी अवधि के लिए स्टॉक को खरीदारी करनी चाहिए। आज जो गिरावट आई है आपको बिल्कुल एक मौका दे रही है, क्योंकि बहुत कम ऐसे दिन होते हैं जैसे रिलायंस जैसे दिग्गज 3-4% टूटते हैं।
ठीक है, सौ रुपए सस्ता, इसको ऐसे देखिए, सौ रुपए सस्ता आपको रिलायंस मिल रहा है, आपके लिए मौका है। एक क्विक व्यू ना राजेश जी, आप बीएल और ट्रेंट पर भी दीजिए। आज से Nifty में ये शामिल हो गए, शुरुआत हो गई और आगे चूंकि फंड्स जब बाइंग करते हैं तो वो इंडेक्स देखते हैं, क्या आपको लगता है कि ये भी मौका दे रहे हैं शेयर दोनों, ट्रेंट और बीएल?
देखिए, ट्रेंट की अगर बात की जाए तो बड़े शानदार तरीके से कंपनी चल रही है, सारे डिवीजन इनके अच्छे चल रहे हैं, जूडियो अच्छा चल रहा है, लेकिन दिक्कत यह है कि इतनी तेजी से इतनी बढ़त हो गई है, इसलिए थोड़ा सा प्रेशर दिख रहा है। लॉन्ग टर्म में अच्छी बढ़त दे सकता है, लेकिन इस वक्त मैं खरीदारी की सलाह नहीं दूँगा। जिसके पास है होल्ड कर सकते हैं, क्योंकि वजह वही है कि बढ़त बहुत तेजी से बहुत ज्यादा हो गई है। कुछ गिरावट आए मौजूदा स्तर से 8-10% की तो गिरा खरीदारी की जा सकती है। बील की जहाँ तक बात है, मैं समझता हूँ कि वहाँ पे बिल्कुल खरीदारी करनी चाहिए। पिछले कुछ दिनों से हमने डिफेंस और शिपिंग वर्ग के पूरे सेक्टर में अच्छी खासी गिरावट देखी है, जहाँ वैल्यूएशन ठीक ठाक हो गए। सरकार का जिस तरीके से नजरिया है मेक इन इंडिया का या इंडिजनाइजेशन ऑफ डिफेंस का, उससे इनका बड़ा फायदा होगा। दूसरे, न केवल भारत में बल्कि पूरी डिफेंस पैक को अगर आप देखो तो इन्होंने विदेशों से भी कई ऑर्डर लिए हैं। खास बीएल की भी ऑर्डर बुक बहुत अच्छी है। मुझे लगता है लंबी अवधि के निवेशकों को खरीदारी करनी चाहिए।
जी ठीक है, चलिए फटाफट एक और आज क्रूशियल डेवलपमेंट है, वो है सेबी की बोर्ड बैठक। बैठक में किन मुद्दों पर विचार होगा, क्या कुछ फैसले हो सकते हैं, बताने के लिए हमारे सहयोगी अनुराग शाह हमारे साथ जुड़ रहे हैं। अनुराग बताइए, क्या फोकस में है आज?
देखिए, सुबह साढ़े दस बजे से ही बोर्ड बैठक शुरू हो चुकी है और बाजार की जो नज़र है वो आज सेबी की बोर्ड बैठक के ऊपर है कि किस तरह से जो सेबी है वो एफएनओ से जुड़े हुए जो नियम है वो सख्त कर सकता है, क्या वॉल्यूम पर असर डालने के लेकर सेबी किस तरह के फैसले ले सकता है। जिस तरह से चर्चा है कि जो सेबी जो है एक्सपायरी की संख्या को कम करना चाहता है, हर एक एक्सचेंज पर एक ही वीकली एक्सपायरी को लाना चाहता है, तो उस पर चर्चा जो है बोर्ड बैठक में होने की संभावना है। इसके अलावा जो कॉन्ट्रैक्ट साइज है उसको बढ़ाने पर भी फैसला लिया जा सकता है और जो क्लोजिंग मार्जिन है उसको बढ़ाने पर सेबी की बोर्ड बैठक में कुछ फैसला लिया जा सकता है। ये एफएनओ के वॉल्यूम पर असर डालने वाले जो फैसले होंगे सेबी के होंगे। इसके अलावा जो एमएफ लाइट के जो रेगुलेशन है वो भी उसके पर भी ऐलान हो सकता है और उस पर आज बोर्ड बैठक में फैसला होगा। और इसके अलावा जो नया एसेट क्लास है जो म्यूचुअल फंड और पीएमएस के बीच में जहां पर निवेश 10 लाख रुपए से ज़्यादा में शुरू होगा, उसको लेकर भी आज सेबी की बोर्ड बैठक में फैसला हो सकता है। और सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि जो इस बार की सेबी की बोर्ड बैठक है वो जो हिंडनबर्ग के आरोप लगे उसके बा, बाद हो रही है पहली बोर्ड बैठक है जून की बोर्ड बैठक के बाद, और जो सेबी के कर्मचारियों के द्वारा भी जो कुछ मुद्दे उठाए गए थे उसके बाद हो रही है बैठक। और अभी तक कोई ये आधिकारिक जानकारी नहीं है कि बोर्ड बैठक के बाद प्रेस कॉन्फ्रेंस होगी या नहीं होगी।
ठीक है, बहुत शुक्रिया अनुराग की सारी जानकारी देने के लिए। बस थोड़ा एफ एंड ओ वाले पॉइंट पे ध्यान रखिएगा, वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। मार्केट को उसी पे थोड़ा सा रिएक्शन देना है और सारे मैटर तो सब रेगुलेशंस के अधीन है। एक मिनट के बाद मार्केट्स बंद हो जाएंगे और मैं आपको फटाफट से बता देता हूँ आज बाजार कैसे क्लोज कर रहा है, क्या अच्छा क्या बुरा है। 25,800 पे डॉट क्लोजिंग दे रहा है Nifty. ये एक सपोर्ट एरिया है, इसके नीचे नहीं गया, इसके ऊपर ही आके क्लोज कर रहा है। इसका मतलब एक उम्मीद जगा के जा रहा है कि मैं इसको नियर बाय अपना बॉटम बना सकता हूँ, क्योंकि क्लोजिंग की लेवल्स की अपनी इंपॉर्टेंस होती है। ठीक है, जो ईओडी बेसिस पर देखते हैं एंड ऑफ द डे, तो उनके लिए लेवल बहुत इंपॉर्टेंट है। दूसरा पॉइंट, इंडिया विक्स साढ़े छः परसेंट है, ये बढ़ तो गया लेकिन इतना नहीं बढ़ा कि मार्केट के अंदर घबराहट या डर पैदा कर पाए, तो इसलिए ये पॉइंट भी एक नील एंड वॉइड माना जाएगा। चौथा पॉइंट है Nifty bank. Nifty bank तिरपन हज़ार के ऊपर क्लोज कर रहा है, एग्जैक्ट तिरपन हज़ार पे क्लोज कर रहा है। इसकी जो गिरावट है आज के साढ़े आठ सौ पॉइंट की और कल के पाँच सौ पॉइंट की, तो करीब करीब आठ पाँच तेरह सौ साढ़े तेरह सौ पॉइंट की गिरावट है। इस तेरह सौ पॉइंट में क्या हुआ, पुट कॉल रेशो ठीक हो गया इसका, जो ये ओवर बॉट हो रहा था ये ओवर सोल्ड की कैटेगरी में कन्वर्ट हो चुका है। तो तेरह सौ पॉइंट बैंक Nifty के अंदर बहुत होते हैं किसी भी इंडिकेटर्स को ठीक करने के लिए।
तो फिलहाल नज़र इस चीज़ पे रहेगी कि बड़े और प्राइवेट बैंक्स कैसे पार्टिसिपेट करते हैं। अगर उनका पार्टिसिपेशन अच्छा हो गया तो ये यहीं से ही रिवर्सल देगा, नहीं तो ज़्यादा छोटी मोटी गुंजाइश लगती नहीं है। एक्सपेरिमेंटल ट्रेड के लिए आप तिरपन हज़ार की कॉल या बावन आठ सौ की कॉल को भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन वो अपने वित्तीय सलाहकार से पूछ के कीजिएगा। कॉल्स के अंदर या पुट्स के अंदर ट्रेड करते समय आपको प्रोफेशनल एटीट्यूड अपनाना होगा। अगर आपके पास नहीं है वो एटीट्यूड तो फिर छोड़ दीजिएगा, नहीं तो फिर बहुत खतरनाक है। फिर बाद में हमको डिस्क्लोजर चलाने पड़ते हैं कि 10 में से 9 लोग डेरिवेटिव्स में नुकसान उठाते हैं। इसलिए पहले समझना बहुत ज़रूरी है। आज के क्लोजिंग के जो हीरो और ज़ीरो शेयर रहे वो जरा जल्दी जल्दी मैं आपको बता देता हूँ। आज मार्केट के अंदर जो शेयर बढ़े या अच्छे चले उन शेयर्स में आप टॉप काउंटर्स में JSW steel, NTPC, hindalco, Britannia, Tata steel जैसे शेयर्स थे। कुल मिला के कहने की बात यह कि स्टील पैक या फिर मेटल पैक काफ़ी अच्छा था, थोड़ा डिफेंसिव का प्ले भी आया, एनर्जी पैक भी ठीक था, ऑयल एंड गैस पैक भी ठीक था। सुबह सुबह हमने आपको सब नोटिस भी करवा दिया था कि ज़्यादा एनर्जी दूसरी चीज़ों में मत लगाना, इन्हीं तीन चार सेक्टर्स में लगाना। आप देखोगे उन्हीं सेक्टर्स के शेयर आज के टॉप हीरो बन के बंद हुए हैं। हीरो मोटोकॉर्प चार परसेंट टूटा, एक्सिस बैंक, रिलायंस ट्रेंट, ये सब के सब शेयर्स कमजोर थे। रिलायंस इंडस्ट्रीज का आज तीन परसेंट नीचे बंद होना बिना किसी ट्रिगर के, तो ये थोड़ा ध्यान देने वाली बात है। कल कितनी हेल्प करेगा या कितना डैमेज करेगा देखना होगा। आज अगर आप मेरे से पूछेंगे कि रिलायंस ने क्या बाजार को छब्बीस हज़ार से पच्चीस हज़ार आठ सौ की तरफ धकेला है, तो मैं बोलूँगा हाँ, सिक्सटी सेवेंटी परसेंट मैं क्रेडिट रिलायंस को ही दे सकता हूँ, जिसने छब्बीस हज़ार से धकेल के पच्चीस हज़ार आठ सौ के दूसरे सपोर्ट पे लेके आया। उस शेयर का नाम था रिलायंस इंडस्ट्रीज। ठीक है, कुल मिला के, लेकिन आज का सेशन बहुत मायनों में सपोर्ट वाला था और बहुत मायनों में चीज़ों को ठीक करने वाला था। जो ओवर हीटेड या ओवर हीटेड चीज़ें थी उसको पानी डाल के थोड़ा ठंडा करने वाला था, बस इतना ही था बात। अब आगे क्या होगा ये कल की कल तय होगी। उसमें एफ I का फ्लो कल आप जरूर चेक करना। एफ I की होल्डिंग 81% चल रही है। भारत में ऐसा अभी कुछ नहीं हो रहा कि 81% के लिए उनको आना पड़े, बट वो हैं अभी भी, वो देखते हैं वो कितना आगे पीछे एडजस्ट करते हैं। या आज शाम को नंबर आ जाएंगे साढ़े पाँच छः बजे, और इस सेबी की जो आज बैठक होने वाली है ये भी ट्रिगर बन जाएगा। इन दो चार ट्रिगर से हम कल फिर मार्केट में आपके सामने उतरेंगे। आज मेहमानों को शुक्रिया अदा कर दें। राजेश सर बहुत शुक्रिया, thank you very much. Aditya Arora आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। श्रीकांत सर आपका शुक्रिया। चलते चलते डिस्क्लोजर देते जाइए। आदित्य कर रहे हैं आपसे शुरू, कोई स्टैंडर्ड डिस्क्लोजर है तो बता दीजिए।
जी, जो भी स्टॉक्स के बारे में हमने बात की उसमें से मेरी कोई होल्डिंग नहीं है, पर क्लाइंट को सजेस्ट किया हो सकता है।
ठीक है, श्रीकांत सर आपकी तरफ से।
तो देखिए, यहाँ पे जितने भी शो के दौरान स्टॉक्स हमने डिस्कस किए वो हमारे हमारे क्लाइंट्स के साथ, कंपनीज के ग्रुप ऑफ कंपनीज के साथ भी हमने कई बार डिस्कस किए हैं। शायद उनके पास इनकी पोजीशन हो सकती है, लेकिन हमारी खुद की पोजीशन इसमें नील है।
ठीक है, राजेश सर आपकी तरफ से?
जिस भी स्टॉक्स में डिस्कशन हुआ है उसमें मेरी कोई पर्सनल होल्डिंग नहीं है, बट ऐसा हो सकता है कि हमारे क्लाइंटों की या कंपनी की ट्रेडिंग या इन्वेस्टमेंट पोर्टफोलियो में हो।
ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया आप तीनों मेहमानों का, और उम्मीद करते हैं जल्दी आप हमको वापस समय देंगे ताकि आपके इंटेलिजेंस का हम भरपूर भरपूर फ़ायदा उठा पाएँ। फिलहाल मेरे को और अभिषेक को इजाज़त दे सकते हैं। अगला कार्यक्रम कल की तैयारी है। इसमें बोर्ड की बैठक के अंदर क्या-क्या हो सकता है उसका झटपट एक तरीका, एक अनुभव आपको और मिल जाएगा। हम दोनों को इजाज़त दीजिए, नमस्कार।